Hey everyone welcome back to my YouTube channel BL Manga Lover. So चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लास्ट चैप्टर में हमने देखा था कि हमारा जो तेई रहता है वो अपने रूम के बाहर जैसे ही पहुँचता है उसे एशियन ब्रांच का तो नहीं बल्कि उसे यूरोपियन ब्रांच का पर्सन दिखता है, जो कि उसने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। वो सोचने लगता है ये बास्टर्ड ये बास्टर्ड मेरे रूम के बाहर खड़ा होकर कर क्या रहा है? क्या इसने हमारे एशियन ब्रांच को इतना कमज़ोर समझ लिया है? इतने भी बुरे दिन हमारे नहीं आए हैं कि हमें ये वार नहीं कर सकता, हम इसे फाइट बैक करना जानते हैं। और वो जैसे ही अपने रूम का दरवाज़ा खोलता है वो एकदम शॉक हो जाता है। वो सोचने लगता है व्हाट द हेल, ये पर्सन कौन है? तभी अंदर से आवाज़ आती है एक पर्सन की, वो कहता है कि ओह तो तुम इस बुक के ओनर हो, क्या तुम इस बुक को लेने आए हो? ये बात सुनते ही हमारा जो तेज रहता है वो थोड़ा सा शॉक हो जाता है और सोचने लगता है कि एक आराम सी और प्यारी सी वॉइस जो कितनी ज़्यादा क्वाइट एंड पीसफुल थी वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। ये टोटली डिफरेंट थी मेरे इमेजिनेशन से, मैंने ऐसा कभी इमेजिन भी नहीं किया था। वो कहता है नहीं मैंने किसी से बोरो की है और ये काफ़ी रेयर बुक है तो मुझे इसे वापस भी करनी है। ये बात सुनते वो पर्सन कहता है कि अच्छा तो क्या तुम मेरा टू आवर्स वेट कर सकते हो, टू और थ्री आवर्स, क्योंकि मैं इस बुक को रीड कर रहा हूँ और मैं इसे फिनिश करना चाहता हूँ, क्या तुम थोड़ा सा वेट करोगी मेरा? ये बात सुनते ही हमारा जो तीर रहता है वो कहता है श्योर तुम इसे रीड कर लो। ये सारी चीज़ कहते हुए वो सोचने लगता है कि उसकी पर्सनालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। मैंने सोचा नहीं था कि रीजन इतना ज़्यादा हैंडसम एंड इतना ज़्यादा अच्छा बात करने में होगा। मुझे पहली बार ऐसा लगा कि मैं एक नॉर्मल पर्सन से बात कर रहा हूँ, मुझे ज़रा भी डिफरेंट उसमें नहीं दिखा। कैसे लोग कहते हैं कि वो एक साइको है, तभी वो कहता है कि एक पागल इंसान भी इसे ट्वेंटी फोर आवर्स में कंप्लीट नहीं कर सकता, तुम इसे टू एंड थ्री आवर में कंप्लीट कर लोगे। तभी रीजन कहता है कि क्या तुमने कुछ कहा क्या? तभी हमारा तेई कहता है नहीं नहीं तुम कंटिन्यू करो, मैं वेट कर सकता हूँ। कुछ ही टाइम के बाद रीजन उस बुक को वापस कर देता है और कहता है कि मुझे ऐसा फील हो रहा है कि यहाँ पर चुपचाप बैठे रहना कितना ज़्यादा बोरिंग होगा तुम्हारे लिए, तो मैं ये बुक तुम्हें वापस कर देता हूँ। मैं जानता हूँ ये बुक काफ़ी ज़्यादा रेयर है और तुम्हारे लिए इम्पोर्टेंट भी है, तो मैं तुम्हें वापस कर दूँगा। क्या तुमने ये बुक पूरी रीड की हुई है? तभी हमारा तेई कहता है कि वेल पूरी तरीके से तो नहीं रीड की है, लेकिन हाँ थोड़ी सी रीड की है और ये अच्छी है। तभी रीजन कहता है कि तुम्हें पता है इस ऑथर का जो बुक है ना उससे ढूंढना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, ये ऑथर बहुत ज़्यादा फेमस है और, और आज के टाइम में इसके बुक को ढूंढना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होता जा रहा है। और वो दोनों एक दूसरे से उस बुक के बारे में बात करने लगते हैं। तभी रीजन कहता है कि तुमने वो बुक पढ़ी है? तभी हमारा तेई कहता है कि हाँ वो बुक मैंने पढ़ी है। तभी रीजन दूसरी बुक का नाम बताता है और कहता है तुम्हें पता है वो बुक काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तभी तेई कहता है कि हाँ उस बुक के बारे में मैं जानता हूँ। तभी रीजन कहता है तुमने वो बुक पढ़ी है? ये बात सुनते ही हमारे तेई कहते हैं नहीं मैंने बस सुना है उसके बारे में। रीजन कहता है उस बुक को मैंने रीड की है, उसका कॉन्सेप्ट एंड उसका स्टाइल काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और आज के एज के बारे में अगर मैं कहूँ तो आज के एज के हिसाब से वो काफ़ी ज़्यादा फनी है और इंटरेस्टिंग है, जॉयफुल है। सच में उस बुक को पढ़ना मेरा एकदम सफल हो गया, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बुक है। ये सारी बातें करते हुए हमारा जो तेई होता है वो कहता है कि तुम रीजन हो राइट?
वो सोचने लगता है कि मुझे ऐसा फील क्यों हो रहा है कि हम दोनों शायद फ्यूचर में एक अच्छे फ्रेंड बन सकते हैं। वैसे भी इस जगह पे एक ऐसा यही पर्सन है जिसके साथ मैं ऐसी बातें कर सकता हूँ। वो सच में बुक्स में इतना ज़्यादा इंटरेस्टेड है, मुझे पता ही नहीं था। तभी रीजन कहता है कि तुम मेरा नाम पहले से जानते हो, है ना? और मैं अपनी ब्रांच में इकलौता इस नाम का पर्सन हूँ। शायद तुमने मेरे नाम को कहीं सुना हो पहले से। ये बात सुनते ही हमारे ते कहता है कि हाँ थोड़ा बहुत। तभी हमारा रीजन स्माइल करते हुए कहता है कि हाँ मैं जानता हूँ उस रूमर्स की वजह से तुमने मेरा नाम सुना होगा। रीजन अपनी बात को कंटिन्यू करता है और कहता है कि मैं सोच रहा हूँ कि तुमने मेरे बारे में किस तरीके के रूमर्स सुने होंगे। ये बात कहते ही हमारा तेई तुरंत रिप्लाई करता है और कहता है कि I am sure तुम ऑलरेडी जानते होगे कि मैंने किस तरीके के रूमर्स सुने होंगे। तभी रीजन फिर से कहता है कि हाँ मैं जानता हूँ, लेकिन कभी कभी होता वो है जो हम नहीं करते और कभी कभी वो चीज़ें भी हो जाती है जो हम करते हैं, लेकिन उसे थोड़ा बढ़ा चढ़ा के बताया जाता है। तो मैं जानना चाहता हूँ कि आखिर एग्जैक्टली तुमने सुना क्या है? क्या तुम इस बात से अग्री नहीं हो? तभी हमारे तेई कहता है कि वेल जो मैंने वीडियो देखा था उसमें ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं लगा कि कोई भी बात मुझे बढ़ा चढ़ा के बताई गई हो। और तुम इस वीडियो के बारे में भी जानते हो, है ना? और वो सोचने लगता है कि मैंने जब उससे ये बात कही तो उसके फेस को देखकर ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि उसने अपना फेस एक्सप्रेशन चेंज किया हो। उसे कोई भी लगता है फ़र्क नहीं पड़ता इस बातों से। तभी उन दोनों को कुछ बाहर से आवाज़ें सुनाई देती हैं, जहाँ पर उन सभी को ये समझ में आता है कि उन दोनों की जो एशियन एंड यूरोपियन ब्रांच है, उन सभी में काफ़ी ज़्यादा ज़ोरों की फाइट चल रही है। जहाँ पर एक पर्सन कहता है बास्टर्ड, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ पर आने की? तभी दूसरा पर्सन कहता है कि तुम मेरे रास्ते से हटो। तभी तीसरा पर्सन कहता है कि तुम ये सब क्या कर रहे हो, यहाँ पर शोर करना बंद करो। तभी चौथा पर्सन आ जाता है और कहता है तुम और तुम्हारा ये बेकार सा ब्रांच हमारे ब्रांच से दूर रहा करो। तभी एक और पर्सन आ जाता है और कहता है कि हमारा ब्रांच हमारे खुद के अपने प्लेस पर है, तुम्हारी तरह दूसरे की प्लेस पर नहीं आया, समझे तुम? तो यहाँ से दूर रहो। ये सारे आर्ग्यू को देखकर हमारा जो तेई होता है वो सोचने लगता है कि मैं तो एक पल के लिए भूल ही गया था कि जो मेरे सामने बैठा है, हम दोनों एक दूसरे के खिलाफ एक एनिमी के रूम में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अगर ये सडनली उठकर मुझ पर अटैक कर दे तो मुझे कोई सरप्राइज नहीं होगा। तभी कहता है कि क्या तुम बाहर जाकर उसमें इन्वॉल्व होने की प्लानिंग कर रहे हो? तभी रीजन उठता और कहता है कि ये सभी काफ़ी ज़्यादा लाउड है और मैं इन्हें बस शांत कराना चाहता हूँ। ये बात सुनते ही हमारा जो तेई होता है सोचने लगता है जैसा कि मैंने सोचा था। उसकी फेस की स्माइल तुरंत गायब हो गई। उसने अपने फेस का एक्सप्रेशन तुरंत चेंज कर लिया, जैसे कि वो कभी स्माइल करता ही ना हो। लेकिन सडनली उसका फेस और ज़्यादा क्रूल होते जा रहा था। मैंने ये सोचा नहीं था, लेकिन अब मैं क्या करूँ? क्या मुझे भी इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए इस फाइट में? तभी रीजन वहाँ से जाने लगता है और डोर ओपन करने ही वाला होता है कि हमारा जो तेई होता है वो सोचने लगता है कि क्या मैं इस पर अटैक कर दूँ? अगर मैं अटैक करने वाला हूँ तो थोड़ा स्ट्रेच कर लेता हूँ अपने हाथों को, इसीलिए मैं इंजर्ड नहीं होऊंगा, नहीं से मैं इंजर्ड हो जाऊँगा। मुझे क्या करना चाहिए? क्या मैं इसे हिट करूँ पहले? लेकिन मुझे अपनी सेफ्टी का भी ध्यान रखना चाहिए। क्या ऐसी कोई चीज़ है कि जो मैं कर सकूँ या फिर नहीं करूँ? जैसे ही वो सभी डोर खोलते हैं, हमारा जो तेई होता है वो एकदम शॉक हो जाता है और कहते हैं व्हाट द हेल, कितना बेकार लग रहे हैं ये लोग, ये सभी अपने में कितनी बुरी तरीके से लड़ रहे हैं। वो सभी एक दूसरे को कह रहे थे, बास्टर्ड मेरे रास्ते से हटो, उसको मारो, इसको मारो। यही सारा शोर सुनाई दे रहा था हमारे तेई की कानों में। तभी उसको दिखाई देता है कि एक स्टील की पाइप नीचे गिरी होती है, जिसे हमारा रीजन एक ही किक में अपने हाथ में ले लेता है। ये चीज़ देखते ही हमारे तेई सोचने लगता है कि सडनली मेरी, मेरा ध्यान उसके हाथों में पड़े हुए ग्लव्स से गया। उसने ग्लव्स क्यों पहने थे? लेकिन पता नहीं किसी रीज़न से मुझे उसके हाथों में वो स्टील का पाइप बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। मुझे बिल्कुल भी अच्छी फीलिंग नहीं आ रही थी। मुझे ऐसा लग रहा था कुछ तो बुरा होने वाला है। तभी रीजन उस पाइप को उठाता है और सभी को मारने लगता है। वो एशियन ब्रांच के हो, यूरोपियन ब्रांच के हो, वो किसी को भी नहीं बख्शता। वो कहता है कि यू बास्टर्ड, तुम लोग कितने ज़्यादा नॉइस कर रहे हो। मैंने कहा ना यहाँ से चलो, इनफ, बहुत तुम लोग का लड़ाई झगड़ा हो गया, तुम्हें यहाँ से जाना चाहिए। तुम लोग सिर्फ शोर कर रहे हो और कुछ भी नहीं, एक बच्चों की तरह लड़ना बंद करो। ये सारी चीज़ों को देखते हुए हमारा तेज और भी ज़्यादा शौक हो जाता है और रीजन को उन सभी पर हाथ उठाते देखकर कुछ जो सोल्जर रहते हैं उनमें से एक सोल्जर कहता है कि उसे जान से मार दो, वो एक डीमन है, उसे हमने क्यों रखा है, उसे जान से मार दो। अभी एक चीज़ को हमारा तेज नोटिस करता है और सोचने लगता है कि इतनी चीखें आने के बावजूद भी किसी ने उस पर पहले अटैक करने की सोची भी नहीं। यहाँ तक कि उसके खुद के टीम मेंबर्स उससे पीछे हट रहे थे, सारे लोग उससे पीछे हट रहे थे, कोई भी उस पर हमला करने की हिम्मत नहीं कर रहा था। मुझे बिलीव नहीं हो रहा था ये वही पर्सन है जिसकी तरफ मैं कुछ टाइम के लिए अट्रैक्ट हो गया था, जो अट्रैक्टिव लग रहा था, जिसके फेस पर एक क्यूट सी स्माइल थी, इनोसेंट सी स्माइल थी, जो किताबों के बारे में इतनी सारी बातें कर रहा था। ये सच में काफ़ी ज़्यादा क्रूल है। ऐसा सच में साइको पर्सन आया कहाँ से? अब सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर हमें कैंटीन का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर सभी लोग इंजर्ड नजर आ रहे थे। तभी वहाँ पर तेई और तेई के फ्रेंड आ जाते हैं। तेई के फ्रेंड कहता है कि सच में आज का नज़ारा कितना ज़्यादा अच्छा, वाह वाह कितनी ज़्यादा नज़ारा अच्छा है, सबकी खोपड़ियाँ फटी पड़ी हुई हैं, कोई भी ऐसा पर्सन नहीं जिसके माथे पर पट्टी ना हो और जिसके हाथ ना टूटा हो। सच में मज़ा आ गया, आज का मौसम काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है मुझे। हमारा तेई अपना खाना लेकर आ रहा होता है और सोचने लगता है सच में ये यूरोपियन ब्रांच और इधर एशियन ब्रांच दोनों में पार्टीशन डला हुआ है, मैं कहाँ जाऊँ। तभी हमें वो दिखाया जाता है और उसका फ्रेंड, तेई का फ्रेंड कहता है सच में आज का एटमॉस्फेयर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, अमेजिंग है ना, मॉर्निंग का सीन ही कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तभी हमारा तेई कहता है ये चॉपस्टिक, नाइफ, फोक मुझे सारे चीज़ डेंजरस लग रहा है इस समय। तभी वहाँ पर रीजन आ जाता है और कहता है कि अगर तुम्हें ये फोक, नाइफ और ये चॉपस्टिक डेंजरस लग रहे हैं तो तुम वेपन के बारे में क्या कहना चाहोगे। उसे देखकर हमारा तेई सोचने लगता है ये अचानक से यहाँ आ गया, ये वो पर्सन है जो कुछ भी कह सकता है, तुम तो आसानी से कह ही सकते हो जिसका एक थंब इतना ज़्यादा खतरनाक है, वो किसी वेपन से ही कम नहीं है, वो अपने थंब से ही किसी को जान से मार सकता है, उसके लिए कहना कितना आसान है ना।
तभी रीजन कहता है कि तुम्हारा खाना हो गया, बस इतना सा ही काफ़ी है तुम्हारे लिए, लेकिन तुमने वो नहीं सुना कि ब्रेकफास्ट में अगर ब्रेड ना हो तो अच्छा नहीं लगता। तभी ये बात सुनते ही तेई कहता है कि तुमने वो कहावत नहीं सुनी, pot calling the kettle black. हाँ, ये बात सुनते हमारा जो तेई होता है वो तो एकदम शांत रह जाता है, लेकिन हमारा रीजन हंसने लगता है क्योंकि उसने सैलेड, कॉफ़ी एंड टोस्ट लिया था। तभी हमारा रीजन कहता है कि मुझे कहीं भी सीट नहीं दिख रही है, सारी सीट फुल है, लेकिन वहाँ साइड में सीट है, वहाँ दो लोग बैठ सकते हैं, तो क्या मैं तुम्हारे साथ बैठूँ? और ये बात सुनते हमारे तेई सोचने लगते क्या तुम मेरे साथ बैठोगे, तुम्हारी कंपनी कौन चाहता है? लेकिन हमारा रीजन तुरंत वहाँ से जा चुका होता है। हमारा तेई सोचने लगता है अब मैं क्या करूँ, मैं इसके साथ कैसे फंस गया। सच में अंकल चैंग ने मुझे वार्न किया था कि मैं कभी भी इसके साथ इन्वॉल्व ना हूँ, लेकिन मैं इसके साथ ना चाहते हुए भी इन्वॉल्व हो चुका हूँ, अब मैं क्या करूँ। तभी हमारा रीजन कहता है कि क्या मैं तुम्हारे साथ अगर बैठूंगा तो तुम्हें कोई प्रॉब्लम होगी। और फ्रेंड्स इसी सीन के साथ ये चैप्टर यहीं पर खत्म हो जाता है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata bye bye, see you soon.